राम राम। जी हाँ, भगवान श्री राम का नाम राम नाम। तो हम अक्सर देखते हैं हमारे घरों में पहले ज़माने में जब बच्चों का नाम रखते थे तो उसके पीछे राम लगा देते थे, जैसे खुशी राम, बंसी राम, साधु राम, तो बहुत सारे राम, बलराम, ऐसे जो नाम थे उनके पीछे राम का नाम जोड़ा जाता था। और जब भी दो लोग आपस में मिलते हैं, इवन आज भी वह बहुत कॉमन है, जब भी दो लोग मिलते हैं तो वो आपस में मिलके राम राम बोलते हैं। तो जब हम राम राम बोलते हैं इससे क्या होता है, और जब हम बच्चों को राम राम बोलते हैं, स्पेशली आजकल क्या होता है, मैंने बहुत बार ट्राई किया है खुद भी, जब भी बच्चों को राम राम बोलो तो बच्चे ऊपर नीचे देखना शुरू हो जाते हैं, उनको समझ ही नहीं आती कि उनको इसके जवाब में हेलो, हाय, बाय या नमस्ते क्या बोलना है। और हार्डली दस में से दो बच्चे बड़ी ही मुश्किल से राम राम को दोबारा रेसिप्रोकेट प्रॉपर करते हैं। तो अगर हम उनको ये कॉन्सेप्ट बताएँ कि जो न्यूमरोलॉजी होती है, जैसे नंबर का अगर हम न्यूमरोलॉजी नंबर्स की जो साइंस होती है, तो उसके अकॉर्डिंग अगर हम राम को देखें, उसको स्प्लिट करें, तो बच्चे समझ सकते हैं कि हिंदी वर्णमाला में जब हम र को देखते हैं तो र का जो नंबर है वो ट्वेंटी सेवन्थ है, मतलब र ट्वेंटी सेवन्थ रैंक पे आता है, और जो आ है वो नंबर टू है, और जो म है वो number twenty five, twenty fifth rank है। तो जब हम इनको ऐड ऑन कर देते हैं, twenty seven plus two plus twenty five, इनको ऐड करके टोटल हमारे पास फिफ्टी फोर आ जाता है। तो जब एक राम फिफ्टी फोर टाइम्स हो गया, फिफ्टी फोर उसका वैल्यू है, जब हम दो बार राम राम बोलते हैं तो फिफ्टी फोर इंटू टू करके देखिए तो हंड्रेड एंड एट उसका रिजल्ट आता है। तो बच्चों को इतना तो डेफिनेटली पता ही होगा, जो उनके दादा दादी नाना नानी घर में जप माला यूज़ करते हैं उसमें हंड्रेड एंड एट बीड्स होते हैं। तो अगर उनको ये बोल दें कि वो हंड्रेड एंड एट बीड्स की माला जो है वो हंड्रेड एंड एट बीड्स आपके दो बार राम राम बोलने के इक्विवेलेंट हैं, तो शायद उनके दिमाग में कुछ ये चीज़ स्ट्राइक करे और उनको चांस मिले अपने कल्चर के साथ कनेक्ट होने का। तो आप ट्राई करके देख सकते हैं, एक बार बच्चों को ये ज़रूर दिखाइए, उनको ज़रूर नॉलेज में लाइए कि एटलीस्ट दिन में एक बार वो राम राम ज़रूर बोलें। और ये जो राम वर्ड है, इसका जो इसकी बहुत यूनिवर्सल हिंदुइज्म में तो बहुत ज़्यादा वैल्यू होती है, और कलयुग में तो बोलते हैं बेड़ा पार करने का जो नाम है वो भगवान राम का ही नाम है। इवन डेथ होने पर भी हम देखते हैं राम नाम सत्य है बोलकर ही आदमी को लेके जाया जाता है। और इसमें जो र है वो रा जो है वो लक्ष्मी जी को डिनोट करता है, और जो म है वो विष्णु जी को डिनोट करता है, और राम बोला जाता है जो रमा के साथ रहते हैं, रमा का भ्रमण करने वाले भगवान श्री राम। फिर मिलूंगी अगले वीडियो में किसी हेल्थ टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्ते।